हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी, लेकिन आपको बस काम करना है कि वीडियो को पूरा देखिए और हर एक चीज़ को समझ लीजिए कि टीम कैसे रेडी करनी है। तो चलिए बात करते हैं मैच के बारे में। पाकिस्तान नीदरलैंड के बीच में मैच खेला जाएगा साढ़े बारह बजे। और वेदर की बात करें तो थोड़ा सा यहाँ पे लाइट लाइट रेन यहाँ पे आपको दिख जाएगा। वेन्यू की बात करें तो पर्थ स्टेडियम पर्थ ऑस्ट्रेलिया का ग्राउंड रहेगा। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे बैटर्स को भी थोड़ा सा हेल्प मिलता है, फास्ट बॉलर्स को भी थोड़ा, और अभी तो थोड़ा सा इस पिच पे स्पिन भी काम पे आ रहे हैं, तो स्पिन भी यहाँ पे अच्छा कर रही है, मैं आगे आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे चलिए बात करते हैं इस सीज़न वेन्यू रिकॉर्ड के बारे में। तो टोटल इस सीज़न में तीन मैच हुए हैं यहाँ पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने एक मैच जीता है और बैटिंग सेकंड ने दो मैच यहाँ पे विन किया है। बात करें last two last two match की इस वेन्यू पे, तो पहला मैच हुआ था श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। इसमें देख सकते हैं श्रीलंका एक सौ सत्तावन बनाई थी, ऑस्ट्रेलिया ने इसको एक सौ अंठावन को चेस कर लिया था ईजिली। उसमें विकेटें गई थी नौ दोस्तों, फास्ट को गई थी चार, स्पिन को गई थी पाँच। तो यहाँ पे फास्ट स्पिन दोनों को यहाँ पे हेल्प लगभग बराबर मिलता है। मैचेस की बात करें तो मैच टू की बात करें तो जिम्बाब्वे और पाकिस्तान के बीच हुआ था ये मैच, जिसमें देख सकते हैं टोटल विकेटें गई थी सोलह, जिसमें फास्ट गई थी नौ और स्पिन को गई थी छः। तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि स्पिन भी यहाँ पे रोल में है। तो ये है इस ग्राउंड का थोड़ा सा रिकॉर्ड, जिसमें आप समझ सकते हैं कि हाँ यहाँ पे फास्ट और स्पिन दोनों को लगभग हेल्प मिल जाता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं हेड टू हेड टोटल मैच के बारे में। तो यहाँ दोनों के बीच में I think दो हज़ार नौ या फिर दो हज़ार दस का है ये मैच, हेड टू हेड हुआ था नीदरलैंड पाकिस्तान के बीच में, जिसमें पाकिस्तान ने विन किया था। उस समय के कोई प्लेयर अभी खेल नहीं रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ रिकॉर्ड मैं लिखा नहीं हूँ। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं पाकिस्तान के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम। यहाँ पे बाबर आजम के रिसेंट फॉर्म देख, मोहम्मद रिजवान का रिसेंट फॉर्म ठीक है, लेकिन विकेट कीपिंग से सही लगते हैं मुझे। विकेट कीपिंग कराते हैं तो पंद्रह बीस पॉइंट विकेट कीपिंग से देते हैं, दस पंद्रह रन इधर से बनाए तो Dream team में आ जाते हैं। बाकी चार और चौदह रन की पारी खेली थी इन्होंने, जो कि अच्छी नहीं है। बाबर आजम एक अच्छे प्लेयर हैं, जो अच्छा इनिंग का हम लोग भरोसा करते हैं, बाकी वो इनिंग नहीं आ रही इनके बल्ले से। बाबर आजम देख सकते हैं रिसेंट फॉर्म तो अच्छा नहीं लगा मुझे, और पिछले दो मैचेस में भी फ्लॉप हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में अच्छा एवरेज है फोर्टी थ्री का। अच्छे प्लेयर हैं, बड़े प्लेयर हैं, बस अच्छे से अभी फॉर्म में नहीं आ रहे हैं। और उसके बाद आएंगे दोस्तों शान मसूद, देख सकते हैं रिसेंट फॉर्म उन्नीस थर्टी नाइन फिफ्टी टू का है और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। एक डिसेंट से प्लेयर हैं जो आपको हमेशा Dream team में दिखते हुए नज़र आ जाएंगे, तो इनको आप अपने टीम में ज़रूर ट्राई कर लेना।
उसके बाद दोस्तों यहाँ से आएंगे इफ्तिकार अहमद, देख सकते हैं रिसेंट फॉर्म डिसेंट है और फर्स्ट मैच में 51 की इनिंग खेली थी और सेकंड में 5 रन की इनिंग खेली थी। ये भी अच्छे प्लेयर हैं, छब्बीस का एवरेज है टी ट्वेंटी में और अच्छा कर सकते हैं ये प्लेयर, अच्छा बैटिंग करते हैं। शादाब खान आएंगे, पहले मैच में पाँच रन जीरो विकेट रहा, दूसरे मैच में सत्रह रन तीन विकेट चार ओवर डाल के रहा। दूसरे मैच में काफ़ी अच्छा किया, रिसेंट फॉर्म ठीक ही है और ट्वेंटी में टी ट्वेंटी में बहत्तर मैच में पचास विकेटें इनके नाम है। हर मैच में लगभग आपको विकेट करते, बॉलिंग करते दिख जाएंगे और विकेट भी लेते दिखेंगे। हैदर अली आएंगे, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, नीचे बैटिंग करते हैं, दो जीरो रन की लास्ट मैचेस की इनिंग है इनकी, तो उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं रहेंगे। मोहम्मद नवाज देख सकते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है। लास्ट के मैच में नौ रन दो विकेट और बाईस रन की इनिंग खेली थी, ठीक ठाक इनिंग, अच्छे प्लेयर हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, बॉलिंग कराते हैं तो और मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। मोहम्मद वसीम जूनियर आएंगे उसके बाद टी ट्वेंटी के पंद्रह मैच में उन्नीस विकेटें इनके नाम हैं और रिसेंट फॉर्म भी ठीक है और लास्ट के मैच में बारह रन चार विकेटें हैं। दोस्तों इसमें यहाँ के जो प्लेयर हैं कोई भी यहाँ पे हेड टू हेड खेला नहीं है पाकिस्तान के, तो सॉरी नीदरलैंड के साथ, क्योंकि ये एक ही मैच हुआ था हेड टू हेड, वो बहुत पुराना है, बाकी कोई प्लेयर नहीं है जो अभी खेल रहे हैं वहाँ के। फिर उसके बाद शाहीन आफरीदी आएंगे, टी ट्वेंटी के चालीस मैच में सैंतालीस विकेट है, रिसेंट फॉर्म में ठीक ठीक ठाक रहा इनका, बाकी लास्ट के दो मैचेस में विकेट लेस रहे हैं। बड़े प्लेयर हैं, आज के मैच में कुछ अच्छा कर सकते हैं, लेकिन इनके बॉलिंग में वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है इस बार। उसके बाद आएंगे हैरिस रऊफ, टी ट्वेंटी के सैंतालीस मैच में अंठावन विकेट है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी तगड़ा है, लास्ट के दो मैचेस में तीन विकेटें इनके नाम है, अच्छे प्लेयर हैं। फिर आएंगे दोस्तों यहाँ से नसीम शाह, देख सकते हैं रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लास्ट मैच में हालांकि विकेट ले रहे थे, उसके पहले एक विकेट इन्होंने लिया था, एक से दो विकेट आपको लेते हुए ये दिख जाएंगे। अच्छे बॉलर ने फास्ट बॉलिंग अच्छा कराते हैं ये। तो यहाँ से दोस्तों जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जो आपको अपनी टीम में ट्राई कर लेना चाहिए, तो मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। यहाँ से दोस्तों मोहम्मद रिजवान को अपनी टीम में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बाबर आजम को जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में मुझे अब डर लग रहा है कि इनको स्मॉल लीग में लें या ना लें। उसके बाद शान मसूद को मैं प्रीफर करूँगा दोस्तों, शान मसूद को अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। अगर आप बाबर आजम को लेंगे तो इफ्तिहार, इफ्तिहार, इफ्तिकार को मत लेना, और अगर आप इफ्तिकार को लेंगे तो बाबर आजम को मत लेना। तो इस टाइप से आप यहाँ पे अपना कॉम्बिनेशन बैठा सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ से आप शादाब खान को ले सकते हैं अपनी टीम में, मोहम्मद नवाज इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिर दोस्तों यहाँ से शाहीन आफरीदी आज के लिए ट्रम्प पिक हो सकते हैं, मोहम्मद वसीम जूनियर, हारिस रऊफ। आप नसीम शाह को आप ड्रॉप करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। बेंच के प्लेयर अगर कोई खेले तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा।
तो यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर कौन डालेगा तो हैरिस रॉफ, शाहीन आफरीदी, नसीम शाह। डेथ में आपको दिखेंगे हैरिस रॉफ, शाहीन आफरीदी आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो ये तो रहे पाकिस्तान के टीम के बारे में। अब बात कर लेते हैं थोड़ा नीदरलैंड के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे मैक्सी डॉट, विक्रमजीत सिंह। देख सकते हैं मैक्सी डॉट का रिसेंट फॉर्म काफ़ी ठीक ठाक है, हालांकि लास्ट के दो मैचेस में इनकी इनिंग थोड़ी सी गड़बड़ाई है, लेकिन ये अच्छे प्लेयर हैं, हमेशा आपको तीस पैंतीस रन करते हुए दिख सकते हैं ये, तो आपके लिए सेफ पिक रहेंगे। विक्रमजीत सिंह एक मैच में अच्छा किया, बाकी चार मैचेस में फ्लॉप हैं और टी ट्वेंटी में तेरह का एवरेज है इनका, जो कि ये मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर हैं। अगर चल गए तो अच्छे से चलेंगे, वरना फिर नहीं चलेंगे। जीएल में इनको ट्राई कर सकते हो आप, स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा रिस्की पिक है। उसके बाद बसदेल आएंगे, रिसेंट फॉर्म काफ़ी ठीक है इनका, तीन विकेट, तीस रन दो विकेट, चौदह रन दो विकेट, दो विकेट, सोलह रन जीरो विकेट, तो इनका ये फॉर्म रहा है। फिर दोस्तों यहाँ से आ, इनको आप ज़रूर ट्राई करना अपने एक टीम में, क्योंकि चार ओवर की बॉलिंग कराएंगे और वन डाउन बैटिंग करा के देंगे। फिर आएंगे टॉम कूपर, रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब है, आ जीएल के लिए प्रीफर करूँगा इनको, स्मॉल लीग में ये थोड़ा सा रिस्की रहेंगे। कॉलिन अक्रमन आएंगे सत्रह जीरो रन एक विकेट, फिर उसके बाद जीरो रन, बासठ रन जीरो विकेट, सत्रह रन की इनिंग। अभी थोड़ा सा फॉर्म में आ रहे हैं, थोड़ा टिक के खेल रहे हैं, अच्छे प्लेयर हैं। टी ट्वेंटी के सोलह मैच में तीन सौ सत्रह रन, चौबीस का एवरेज इनका रहा है। उसके बाद स्कॉट एडवर्ड आएंगे, इनका अभी रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं रहा है, विकेट कीपिंग कराते हैं तो विकेट कीपिंग से आपको थोड़ा बहुत पॉइंट दे सकते हैं और इधर से दस बारह रन बनाए तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिर दोस्तों यहाँ से आएंगे टिम प्रिंगल, देख सकते हैं इनका रिसेंट फॉर्म पंद्रह रन एक विकेट, आठ रन एक विकेट, दो रन जीरो विकेट, एक रन एक विकेट, बीस रन जीरो विकेट। तो ये एक एक विकेट हर मैच में लगभग लेने का कोशिश कर रहे हैं। लास्ट मैच विकेट ले रहे थे, इस बार ये कुछ अच्छा कर सकते हैं तो टीम में रख सकते हैं उनको। लोगन वन वीक आएंगे, रिसेंट फॉर्म डिसेंट है और अभी के जो मैचेस में तीन मैचेस इन्होंने जो खेले हैं उसमें एक विकेट है इनके नाम, बाकी उतना अच्छा नहीं करे हैं। अठारह टी ट्वेंटी के अट्ठारह मैच में अट्ठारह विकेट इनके नाम है। सरीज अहमद आएंगे, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, अभी जो दोनों मैच खेले हैं उसमें दो मैच में एक विकेट इनके नाम रहा है। Right arm off break bowling कराते हैं। फिर दोस्तों यहाँ से आएंगे फ्रेड क्लासन, टी ट्वेंटी के इकतीस मैच में पैंतीस विकेट सॉरी पैंतीस रन चौंतीस विकेट इसके नाम है। और अभी जो मैचेस हैं उसमें से पाँच मैच सॉरी यहाँ पे दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और एक विकेट तो रहा है। मतलब एक ठीक ठाक सा इनिंग इन्होंने अपने बॉलिंग से किया है और अच्छा बॉलिंग करते हैं, ये लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग कराते हैं, अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि वहाँ के पाकिस्तान के ओपनर्स क्या हैं, राइटी हैं, तो थोड़ा सा इनको बेनिफिट इसका मिल सकता है। पॉल वन किरण देखेंगे, इनका जो रिसेंट फॉर्म है अभी टी ट्वेंटी का, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तो ये लगभग एक आध विकेट आपको करते हुए जाएंगे। बावन मैच में चौवन विकेट इनके नाम है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो यहाँ से दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मेरे टीम में मैं किसको किसको रख रहा हूँ अभी के लिए। अभी के लिए दोस्तों मैक्सी डॉट, बजदे लीडी, और दोस्तों मैं यहाँ, आप चाहो तो यहाँ पे कॉलिन अक्रमन या फिर स्कॉट एडवर्ड, दोनों में से किसी एक को रख सकते हो अपनी टीम में। तो मैं अभी के लिए दोस्तों यहाँ से स्कॉट एडवर्ड को प्रीफर करूँगा। फिर दोस्तों नीचे से मैं यहाँ से अपनी टीम में लूँगा फ्रेड क्लासन, पॉल वन मकीरन को अपनी टीम में लूँगा। बेंच के प्लेयर अगर कोई खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। बाकी आपको स्टार्टिंग ओवर करते दिखेंगे यहाँ से Fred Klaasen, Paul van Meekeren और डेथ के over Fred Klaasen, Paul van Meekeren, Bas de Leede आपको करते हुए दिख जाएंगे। तो ये तो हो गया एनालिसिस की बात। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको दिखेंगे मोहम्मद रिजवान, जिनको लेना ही लेना है आपको, हैरिस तो खेलेंगे नहीं। और एडवर्ड जो हैं इनको अभी के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ। चल सीधा चलते हैं यहाँ से बैटिंग सेक्शन में। तो दोस्तों बैटिंग सेक्शन से आपको एक प्लेयर दिखेंगे मैक्सी डॉड, आपके लिए ठीक ठाक से प्लेयर हैं। और शान मसूद को भी अपनी टीम में ज़रूर ट्राई करना, हालांकि स्लो खेलते हैं लेकिन टिक के खेल रहे हैं बंदे, काफ़ी अच्छा फॉर्म में ये मुझे लग रहे हैं। बाकी यहाँ से विक्रमजीत सिंह इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, हैदर अली भी इम्पोर्टेंट नहीं रहेंगे। बाकी जो प्लेयर्स हैं इनके खेलने के चांसेस बहुत कम हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपके पास अब दो ऑप्शन बचते हैं, या फिर बाबर आजम, Tom Cooper, Vikramjit Singh. Differential बनेंगे विक्रमजीत सिंह और टॉम कूपर, और सेफ पिक रहेंगे बाबर आजम। तो बाबर आजम को आज ले सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। तो आप बाबर आजम को मैं लिया हूँ। फिर दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से शादाब खान और वजदे लीडी, इनको लेना ज़रूरी है, दो प्लेयर्स हैं। या फिर बाबर शादाब खान को आप ड्रॉप करना चाहो तो शादाब खान को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की होगा क्योंकि Vikramjit Singh left hand batting कराते हैं, तो शायद उनके लिए ये बॉलिंग करने के लिए आ जाएं। फिर दोस्तों यहाँ से चलो एक प्लेयर मोहम्मद नवाज को अपनी टीम में मैं ज़रूर लूँगा इस बार, और फिर यहाँ से शादाब खान को मैं अपनी टीम में लूँगा। फिर दोस्तों यहाँ से बैट बॉलिंग सेक्शन से देख लीजिए, शाहीन आफरीदी आज के लिए डिफरेंशियल थोड़ा हो सकते हैं क्योंकि पिछले दो मैचेस में विकेट ले रहे हैं। फिर दोस्तों हैरिस रॉफ और फिर यहाँ से पॉल वन मकीरन को ले सकते हो, और अगर आप इधर से चाहो तो आप किसी स्कॉट एडवर्ड को ले सकते हो, या फिर स्कॉट एडवर्ड को नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ से एल वन वीक को भी ले सकते हो, या फिर कॉलिन अक्रमन को, किसी को भी यहाँ पे ले सकते हो। बाकी अभी के लिए मैंने स्कॉट एडवर्ड को ट्राई किया है क्योंकि विकेट कीपिंग से भी दे सकते हैं और रन भी थोड़ा सा स्कोर करने का दमखम रखते हैं। तो दोस्तों ये हो गया मेरा अभी के लिए एक डेमो टीम है, ये फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम का लिंक comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से ज्वाइन कर लो। दोस्तों यहाँ से मैंने अपनी कैप्टनसी दी है यहाँ पे बाबर आजम को, फिर से मैंने भरोसा करके, और दोस्तों मैंने अपनी वाइस कैप्टनसी दी है यहाँ पे हैरिस रॉब को मैं यहाँ पे दे सकता हूँ अपनी वाइस कैप्टनसी, या फिर बसदे लीडी, दोनों में से किसी एक को आप अपने कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। अगर आप आ, आ, क्या ओपनर्स प्लस फाइव वाला रूल ट्राई करोगे तो आप इनको भी अपना कैप्टनसी दे सकते हो। तो कैप तो इम्पोर्टेंट ये रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।